बेटियाँ माँ बाप के लिए परियाँ जैसी होती हैं। उन्हें इस तरह से लाड और प्यार से पाला जाता है और पालने के बाद में उनके लिए एक वर ढूंढा जाता है और वर इसलिए ढूंढा जाता है कि वो उनके जीवन की रक्षा करेगा, उन्हें ठीक से रखेगा। मगर ऐसा वर कि जो पैसे के लालच को लेकर, गाड़ी की मांग को लेकर उसे प्रताड़ित करे, सिगरेट से उसको दागे, उसका जो बच्चा हो प्रेगनेंसी की हालत में उसके साथ मारपीट करे कि सिर्फ इसलिए कि वो उसे बुलेट मोटरसाइकिल ला के दे दें, पैसे ला के दे दें। तो क्या कहेंगे आप? जिस तरह से ये दहेज की कुप्रथा आज भी बंद नहीं हुई, सरकार शायद इस पर कड़े कानून बनाने के लिए अभी तैयार नहीं है। हज़ारों बेटियाँ अपनी जान दे चुकी हैं। कभी वो खुद जहर खा के मर जाती हैं तो कभी उनको मार भी दिया जाता है। चलिए, ऐसा ही एक मामला फिर से हमारे सामने आया। हालाँकि अभी वो बच्ची जिंदा है, अपने घर पर है, अपने मायके में है, मगर जिस तरह से उसको प्रताड़ित किया गया, अगर आप उसकी ये कहानी सुनेंगे तो आपका दिल दहल जाएगा। जिस तरह से उसको परेशान किया गया। चलिए बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
सबा।
शबा, वो पूरा मामला हमें बताएँ जिस तरह से आपके साथ में मारपीट ससुराल वालों ने की, क्या हुआ, वो पूरी बात बताइए।
वो मुझे मारते थे, मुझे टॉर्चर करते थे वो। और कभी पी कर आते थे, उससे भी पी कर आते, जब भी मारते थे, सास से पिटवाते थे।
कौन?
हमारे हस्बैंड जफरुद्दीन।
क्या नाम है उनका? अच्छा, क्यों मारते हैं, वजह क्या है?
दहेज के ऊपर कि पैसे मांगते कि पैसे ला के दे, हमारे ऊपर कर्जा कर्जा निपटाएँगे हम।
क्या मांगते हैं दहेज में? अच्छा,
और सास ने मारा, मेरे दो महीने तो पेट में मेरे बच्चा खो गिर गया।
बच्चा ख़त्म हो गया। अच्छा,
और मुझे धमकी दी थी कि पैसे नहीं लाएगी तो हम तुझे रखेंगे नहीं। फिर माँ बापों ने पैसे भी भर दिए थे, जब भी नहीं रखा, फिर मार पीट के दोबारा निकाल दिया।
कितने पैसे दे दिए माँ बाप ने?
बीस हज़ार रुपये दे दिया।
बीस हज़ार रुपये उनको फिर से शादी के बाद भी दे दिए।
जी।
मगर अब वो क्या कह रहे हैं?
अभी यूँ कह रहे हैं अब नहीं रखेंगे हम, तो पैसे नहीं ला के दे रही है और अब फैसला देंगे अब।
अब कितने पैसे की डिमांड कर रहे हैं?
डेढ़ लाख रुपए की।
डेढ़ लाख रुपए फिर से मांग रहे हैं। और
जी, और यूँ कह रहे हैं हमारी गाड़ी जो बेची थी, तुझ में जो बेची थी वो ला कर दो हमें।
हम्म
मुझे अब इंसाफ चाहिए, मुझे इंसाफ नहीं मिला।
हम्म, थाने में तहरीर वगैरह दे दी आपने?
तहरीर दी थी पर वहाँ से कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम्म, कितने दिन हो गए तहरीर दिए हुए?
तीन दिन हो गए।
आ, कौन सा थाना लगता है आपका?
कोतवाली बुलंदशहर,
नहीं, रिपोर्ट दर्ज कहाँ पे की है आपने?
तहसील पे कोतवाली में।
तो यहाँ पे बुलंदशहर में की है रिपोर्ट दर्ज।
जी, वहाँ पर गई थी मैं, वहाँ पर मना कर दी, कह दी बुलंदशहर से ही लगेगी, आप बेटी वहीं की हैं।
तो ये बोला आपको महिला सेल में जाना चाहिए था ना? महिला सेल में जाते हैं आप कोतवाली में क्यों देकर आए थे? महिला सेल वहाँ से?
मैडम वहीं पे शिकारपुर में गई थी मैडम ने यूँ कहा वहीं पे कोतवाली में ही दे के आना।
अच्छा अच्छा कोतवाली में चलिए कोतवाली में दे दिया आपने रिपोर्ट अभी कोई कार्रवाई चलिए हो जाएगी।
जी जी। वहाँ से कोई कार्रवाई नहीं हुई।
तो जिस तरह से आपने बताया हमें कि वो शराब पीता था शराब पीने के बाद सिगरेट पीता था फिर आपके साथ में जो है वो दागता दा, ऐसा कुछ क्या था?
जी ज़बरदस्ती करते थे मारपीट करते थे कमरे में बंद कर कर के मारते थे।
हम्म, सिगरेट से भी दागा कभी तुम्हें?
जी।
तो सिगरेट से जब आपको दागा गया उसके कोई निशान होंगे दिखाओ है निशान?
जी जी।
ये सिगरेट से दागने के निशान है देख सकते हैं जिस तरह से इस बच्ची को जो है मारा मारपीट के भी निशान यहाँ पर।
ये रहे यहाँ पर ये देखिए। जी।
अच्छा फिर?
चोटी पकड़ पकड़ के मारते थे बाहर निकालते थे घसीट घसीट कर। शराब पीकर सिगरेट से दाबते थे दाग दाग ये रहे मेरे हाथों पर निशान है सारे।
हम्म देख लिए तो दाग हमने तुम्हारे देख लिए।
और चोटी से।
पुलिस को भी दिखाया आपने दाग को?
जी पुलिस को नहीं दिखाया।
पुलिस को दिखाना चाहिए था ना ये सब चीज़ें ये देख ये पुलिस को।
हालत मेरी ऐसी नहीं थी जो मैं पुलिस को दिखाती हालत सीरियस थी मेरी हॉस्पिटल से आई थी मैं छुट्टी लेकर।
अच्छा हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ गया।
जी।
तो किसने मारा था आपको उस दौरान?
जी। मेरी सास ने मारा था मेरी जिठानी भी थी।
हाँ।
जिठानी ने भी मारा था मेरे धक्का मेरे लगने से बच गई थी।
हम्म।
फिर सास ने मारा हस्बैंड मार के चले गए जब जाकर मेरे मेरे बच्चे मैंने खो दिया अपना।
हम्म। हम्म। चलिए खैर फ़िलहाल जिस तरह से इसकी कहानी है ऐसी बहुत सारी बेटियाँ हैं जो इस तरह से प्रताड़ित होती रहती हैं। पुलिस से जाकर एफआईआर दर्ज कराती हैं, मगर जिस तरह से अभी तक इसकी नहीं सुनी गई, उसी तरह से बहुत सारी बेटियाँ हैं जिनकी सुनवाई नहीं होती। उसके बाद या तो वो आत्महत्या करने पर उतारू हो जाती हैं या किसी तरह से फैसला वगैरह करवाने के बाद में उसको अगर ले जाया जाता है तो लड़कियाँ भी हो सकता है वो लोग भी मार देते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे केस सामने तब आते हैं जब पुलिस एक्शन नहीं लेती। अगर पुलिस एक्शन वक्त रहते ले लेती है तो बहुत सारी ज़िंदगियाँ इस तरह बच भी सकती हैं। उनकी माँ भी यहाँ मौजूद है। क्या पूरा मामला है जिस तरह से बेटी को मारा गया? वो बीमार है बेचारी, ज़्यादा बोल भी नहीं पा रही है। आप बताएँ थोड़ा।
ये तो आत्महत्या करने के लिए जा रही थी कि मेरा जीना का कोई मकसद नहीं है। वो लोग मुझे परेशान करते हैं। मैं बार बार आके यहाँ पे तुम्हारी छाती पे वज़न बन जाती हूँ। भाई हैं मेरे छोटे, इसलिए मैं मरना ही चाहती हूँ।
हम्म।
हमने बहुत मुश्किल से भाइयों ने बचाया इसको, फिर हॉस्पिटल लेके गए, एडमिट करा, इसकी दवा गोली कराई।
हम्म।
बहुत परेशान करते हैं, बहुत वो करते हैं। तीन साल से बहुत परेशान कर रहे हैं। हम समझा बुझा के भेज देते।
आपको जैसे बताती भी होगी तो आपने उनको समझाने की कोशिश नहीं की?
बहुत समझाने की कोशिश करी, बहुत कहा, बहुत वो नहीं मानते, वो अपनी अपनी चलाते हैं।
हम्म।
वो कहते हैं कि गाड़ी हमारी थी, तुम लोगों ने बेच के इसमें लगाया, हमारी गाड़ी दो।
कौन सी गाड़ी?
फ़ैशन प्रो थी।
हाँ, अब कौन सी गाड़ी मांगते हैं?
उनका वही वाली हमारी गाड़ी दो, हमारी थी वो गाड़ी, वही गाड़ी दो हमारी।
हम्म। नहीं, बुलेट गाड़ी का भी ज़िक्र कर रहे थे ना आप अभी, बुलेट का।
हाँ बुलेट, उनका बुलेट दो, हमें चाहिए गाड़ी, और नहीं पैसे दो, हम हम अपना कर्जा निपटाएँगे।
हम्म। हम्म।
घर में भी नहीं रखते और कर्जे के पैसे भी मांगते हैं। किराए के मकान में रहती है माँ, वहाँ पे भी परेशान करती है, शौहर भी करता है, बहुत परेशान करते हैं।
हम्म।
सिर मारे हैं दीवार में दे दे के लड़की के।
ये कहाँ पे कौन से मकान उसमें कर रही थी आत्महत्या करने की कोशिश, थोड़ा बताइए। इस ये घर है आपका?
जी।
अच्छा,
यहाँ पर किवाड़ लगा के आप।
ये घर की हालत भी थोड़ा दिखा दीजिए। ये गरीब की बेटी है, अब ये कहाँ से, जिसके घर में छत भी पुराने ज़माने की जो कड़ियाँ होती हैं वो कड़ियाँ पड़ी हुई हों। और अंदर आओ थोड़ा, आप देख रहे हैं जिस तरह ये संदूक और ये इनका क-, कमरा है, जो भी है सामान है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये लोग किस तरह से आ, इनका किचन भी दिखाओ थोड़ा, किचन भी यहीं आसपास है और ये बाहर का हिस्सा है। ये इनका मकान है। अब इस मकान के जो मालिक हैं वो कितना बड़े पैसे वाले होंगे और इनसे बुलेट की मांग की गई, पैसन की मांग की गई। पहले पैसन दी तो उसके बाद बुलेट की मांग की गई, अब नगद और कैश की बात की जा रही है। मगर जिस तरह उसने अपना बच्चा खो दिया, उसे अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने के लिए वो अंदर कमरे में चली गई, मगर वक्त रहते भाइयों ने उसको फ़िलहाल तो बचा लिया है। अब जैसे हमको सूचना मिली, हम भी यहाँ पर आए हैं, बात हम कर रहे हैं। इसका हाल अब इस वक्त आप देख रहे हैं किस तरह का हाल है। हम आपको इसका फ़ोटो दिखाते हैं शादी का, कि किस तरह का उस वक्त फ़ोटो था जब ये इसकी शादी हुई थी। चलिए हम आपको फ़ोटो दिखाते हैं, ये देखो, दिखाओ। जब इस गुड़िया की शादी हुई थी तो इस ये ऐसी दिखती थी, और आज हम आपको दिखाएं ये इसका हाल है। अब खाना वाना देते थे कि नहीं देते थे? बिल्कुल एकदम इतने कमज़ोर हो रखी हो, हैं?
दस बारह दिन से तो बिल्कुल भी नहीं दिया, खर्चा भी नहीं दिया बिल्कुल भी।
हाँ, खर्चा बिल्कुल नहीं देते थे।
बिल्कुल भी नहीं।
हाँ, तुम बता रहे थे नहाने नहाने वहाने के लिए कुछ साबुन वाबुन।
कुछ भी नहीं, वो परेशान ज़्यादा कर रहे थे।
हाँ,
मैं कहने लगी मैं कि मैं अपने घर जा रही हूँ कि घर भी नहीं जाऊँगी, कुछ भी नहीं।
नहीं, साबुन वाबुन का क्या बता रही थी तुम? साबुन वाबुन का क्या बता रही थी, जिक्र कर रही थी अभी?
कुछ भी नहीं ला कर दिए थे तो ना नहाने के लिए, ना खाने के लिए, ना सर में के लिए, कुछ भी नहीं।
शैम्पू से सिर धोती थी?
कुछ दिन धोया था, फिर मना कर दिया कि मैं नहीं दूँगा खर्चा।
अच्छा, कुछ दिन तो शैम्पू ला के दिया, मगर उसके बाद में वो भी रोक दिया।
जी। जी। मना कर दिया, बेटी का खर्चा तो बेटी का ही घर में रखी मुल्तानी मिट्टी हैगी हमारे।
अच्छा, फिर काहे से सिर, किस चीज़ से सिर धोती थी जब नहाते थे आप लोग? अच्छा, मुल्तानी मिट्टी से।
जी।
वो मुल्तानी मिट्टी रखते हैं आज भी?
जी, घर में ही है।
तो मुल्तानी मिट्टी से जो सिर धोना पड़ता था।
जी।
अच्छा, जैसे खर्चे के लिए हस्बैंड पैसा देता है और कुछ कभी नहीं दिया?
बिल्कुल भी नहीं। पहले देते थे बेटी, जब बेटी का जन्म हुआ था उससे तीन साल हो गए।
कितना समय हो गया आपकी शादी को? तीन साल हो गए।
बेटी के जन्म से पहले देते, जब से बेटी हुई है जब से बंद कर दिया उन्होंने देना।
अच्छा, एक बेटी हो गई आपके।
जी, दो साल की है।
अच्छा, अभी दूसरा जो गर्भ था वो गिर गया।
जी।
हम्म, एक दो साल की बच्ची है।
जी। दो साल की।
अब क्या चाहते हैं आप?
मुझे इंसाफ चाहिए उनसे, वो केस उन पुलिस वाले उन्हें पकड़ के ले जाएँ, उन्हें सज़ा दें।
तो अब आप जाना चाहते हो, नहीं जाना चाहती?
नहीं, फैसला चाहिए जी।
ससुराल जाना नहीं चाहती हैं। चलिए खैर, आप देख रहे हैं कि जिस तरह से लो अपना फ़ोटो फ़िलहाल आप रख लो। बेटी का साफ तौर पर कहना यही है कि अब मैं ससुराल नहीं जाऊंगी और मुझे इंसाफ चाहिए। जिस तरह से उन्होंने मेरे बच्चे को मार दिया, मारपीट इसके साथ की गई जिसकी वजह से गर्भ गिर चुका है। अब फ़िलहाल ये अपने मायके में है। अब देखते हैं कि अगला कदम सरकार का क्या होगा, कानून का अगला कदम क्या होगा, पुलिस क्या कार्रवाई करती नजर आएगी। सहयोगी मोहित लोधी के साथ ज़हीर खान, खबर तहकीकात, बुलंदशहर।
Matrichhaya mother and child care centre, हमारे यहाँ 24 घंटे इमरजेंसी, नॉर्मल डिलीवरी और हाई रिस्क डिलीवरी की सुविधा, नवजात शिशु के लिए आईसीयू की सुविधा, बच्चेदानी के कैंसर की जांच एवं बच्चों के सभी प्रकार के रोगों का इलाज किया जाता है। हमारा पता है डीएम कॉलोनी रोड, निकट वोडाफोन स्टोर, बुलंदशहर।